हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जहां पर मैचेस हो रहे हैं वेस्ट इंडीज़ ODD के, और इसमें पांचवा मुकाबला खेला जाएगा Leeward Islands versus Guyana Jaguars के बीच में। सो इस मैच को कवर करने वाले हैं। ये आज खेला जाएगा मैच ग्यारह पीएम इंडियन टाइम के हिसाब से। वेन्यू होगा कॉलेज Cricket ग्राउंड एंटीगुआ, जहाँ पर आखिरी बार जब मैच हुआ था तो थ्री के समथिंग स्कोर हुए थे दोनों ही टीमों के। Leeward Islands की जो प्लेइंग इलेवन है और प्लेयर्स का जो परफॉर्मेंस है उस पर थोड़ी सी नज़र डाल देता हूं, और इसके अलावा Dream11 टीम बनाएंगे उस टाइम पे थोड़ा सा ज़्यादा डिस्कशन करेंगे। तो Leeward Islands की तरफ से किरण पॉवेल ओपन कर रहे हैं रॉस पॉवेल के साथ। आपको बता दूं किरण पॉवेल के पास काफ़ी एक्सपीरियंस है लिस्टे Cricket का और काफ़ी बड़े मैचेस उन्होंने खेल रखे हैं। रॉस पॉवेल की अगर हम बात करें तो लिस्टे के सिर्फ दो मैचेस खेल रखे हैं और दोनों मैचेस में इनका जो टोटल स्कोर है वो ये है इक्कीस और छियालीस रन का। वहीं अगर हम बात करें किरण पॉवेल की तो इनका लॉन्ग टर्म करियर काफ़ी अच्छा है और रॉस पॉवेल पॉवेल से ज़्यादा वैल्यूएबल पिक रहेंगे किरण पॉवेल। तो आप किरण पॉवेल को लेने का पिक करिएगा, आप चाहें तो रॉस पॉवेल के साथ भी जा सकते हैं, बट अगर एक्सपीरियंस देखें तो किरण पॉवेल मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर परफॉर्मर है। नीतीश कुमार की बात करें तो ये भी एवरेज प्लेयर है। मैं आपको बता दूं किरण पॉवेल हो गए, रॉस पॉवेल हो गए, नीतीश कुमार हो गए। इसमें किरण पॉवेल नीतीश कुमार के पास ज़्यादा एक्सपीरियंस है, पॉवेल रॉस पॉवेल के पास कम एक्सपीरियंस है, और किरण पॉवेल और नीतीश कुमार के एवरेजेस भी काफ़ी अच्छे हैं। पॉवेल का एवरेज सबसे अच्छा है क्योंकि मैचेस कम खेल रखे हैं। इसके बाद आते हैं केसी कार्टी, जिन्होंने आखिरी मैच में एक सौ तेईस रन की काफ़ी ज़बरदस्त पारी खेली, उसके पहले उन्नीस रन थे और इनका भी एवरेज लगभग अट्ठाईस के आसपास का। मैं आपको बता दूं सारे प्लेयर आप यहाँ पे देख रहे हो सबका छब्बीस से अट्ठाईस के बीच में बैटिंग एवरेज है। कोई एक्सेप्शनल बैट्समैन यहाँ पे नहीं है कि जिसका बहुत अच्छा हो। अगर आप सामने वाली टीम की लाइनअप देखेंगे तो उसमें पैंतीस छत्तीस के आसपास का आपको मिलेगा एवरेज, वो ShimronHetmyer का मिलेगा और वो उस लेवल के प्लेयर भी हैं। यहाँ पर डेवन थॉमस और आमिर जंगू की बात करें तो ओवरऑल कैरियर्स अगर आप इन दोनों प्लेयर्स के भी देखेंगे तो दोनों का जो परफॉर्मेंस है उसमें डेवन थॉमस का परफॉर्मेंस थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है, हालांकि बहुत ज़्यादा बेटर नहीं है, थोड़ा बेटर है, बट फिर भी डेवन थॉमस को पिक कीजिएगा, कैप्टनसी करेंगे अपनी टीम से और आमिर जंगू से पहले बैट करने आते ज़्यादा वैल्यूएबल पिक रहेंगे। इसके बाद हेडन वॉश हैं, टेरेंस वार्डे हैं। टेरेंस वार्डे पिछले दो मैच से लगातार दस दस ओवर बॉलिंग कर रहे हैं, बट विकेटें नहीं इनको मिल पा रही हैं। साथ ही साथ बैटिंग में नौ नौ रन इन्होंने पिछले दो मैचेस में करे। हेडन वॉश की बात करें काफ़ी बढ़िया स्पिन बॉलर है और पिछले दो मैचेस में लगातार तीन तीन विकेटें निकाली हैं और पिछले मैच में तो टीम के लिए रन भी लगाए थे। इसके बाद क्यू बॉट्सवैन है, इनका परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो पिछले दो मैचेस से चार चार विकेटें निकाली हैं और इनका परफॉर्मेंस आना भी था क्योंकि काफ़ी बढ़िया प्लेयर है अपनी टीम के। एस बैरिज की बात करें तो ये भी अपनी टीम के बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। पिछले मैच में इनको विकेट नहीं मिली, बहुत से लोग इनको छोड़ सकते हैं, बट शुरुआती मैच में इन्होंने तीन विकेटें निकाली थी। तो यहाँ से एक चीज़ ध्यान रखिए, अगर आप सिर्फ बॉलिंग को देखते हैं तो क्यू बॉट्समैन आपकी टीम में होने चाहिए, हेडन वॉश आपकी टीम में होने चाहिए और एस बैरिज होने चाहिए। इन तीनों प्लेयर्स के रिकॉर्ड बॉलिंग में सबसे अच्छे हैं अपनी टीम की तरफ से, तो ये तीन प्लेयर्स आपके लिए बॉलिंग में बहुत अच्छे हो सकते हैं। अगर कुछ अलग ट्राई करना है तो टेरेंस वार्डे के साथ जाते हैं जा सकते हैं और ए नाइट के साथ जा सकते हैं। इनके रिकॉर्ड उतने अच्छे नहीं है, इसलिए इनको ग्रैंड लीग में ही पिक करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बैटिंग सेक्शन में बता देता हूँ कौन कौन से प्लेयर आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो किरण पॉवेल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टीम के लिए, ओपन कर रहे हैं, दो मैचेस से फ्लॉप गए हैं तो बहुत से लोग इनको छोड़ के रॉस पॉवेल के साथ जा रहे हैं जिनके पास एक्सपीरियंस की कमी है, but Kieran Powell long term player है, आप इनके साथ जाए तो मेरे हिसाब ज़्यादा बेटर रहेगा। नीतीश कुमार का फॉर्म काफ़ी अच्छा है और रिकॉर्ड भी थोड़ा एवरेज है, बट फिर भी फॉर्म ज़्यादा बेटर है इनका, तो उस हिसाब से इनको भी आपको टीम में पिक करना चाहिए।
के सी कार्टी के ऑप्शन आपके पास है, आप इनको ले भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। पिछले मैच में हालांकि एक सौ तेईस लगाए तो स्मॉल लीग में छोड़ना तो नहीं बनता है। इसके बाद हम बात करते हैं Guyana Jaguars की तरफ से। जगुआर्स की तरफ से पिछला जो इनका मैच हुआ उसमें असाद फुद्दीन ने पाँच रन के आसपास लगाए। इनका अगर आप बैटिंग एवरेज देखेंगे तो पच्चीस छब्बीस के आसपास का निकल के आएगा। चंद्रपोल हेमराज का भी पच्चीस छब्बीस के आसपास का बैटिंग एवरेज रहेगा, बट ये पूरे दस ओवर बॉलिंग कर रहे हैं, ये एक बहुत अच्छा प्लस पॉइंट रहेगा। आप इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जरूर दीजिएगा, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस जो है वो पिछले मैच में भी बैटिंग में ठीक था और दस ओवर पूरे कराए थे, इनको कोई विकेट नहीं मिली, वरना इनके पॉइंट और भी ज़्यादा होते। अगर एक विकेट भी ये निकाल लेते हैं दस ओवर में, अगर टीम पाँच ही बॉलर के साथ जाती है, इनको अगर एज अ फिफ्थ बॉलर खिलाती है, तो ये आपकी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन के बहुत अच्छे पिक रहेंगे। शिमरन हेटमायर सबसे वैल्यूएबल पिक रहेंगे इस मैच में दोनों टीमों की तरफ से। अगर हम देखें तो शिमरन हेटमायर सबसे ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं, पिछले मैच में भी इन्होंने ऐसा करा है, काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है और बैटिंग एवरेज इनका सबसे हाई है। तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, शिमरन हेटमायर के साथ जाऊँ कि चंद्रपॉल हेमराज के साथ जाऊँ। Hemraj as a batsman ShimronHetmyer के मुकाबले कहीं भी खड़े नहीं होते, बट ये बॉलिंग में आपको कुछ एक्स्ट्रा करके दे सकते हैं। तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आप अपने हिसाब से इन दोनों में से चूज कर लीजिएगा, सबसे वैल्यूएबल पिक यही रहेंगे। इसके बाद लियोन जॉनसन है, लियोन जॉनसन से बेटर आपके पास क्रिस बार्नेल है। बार्नेल का अगर आप देखें ओवरऑल कैरियर और एवरेज बैटिंग एवरेजेस देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे हैं लियोन जॉनसन से, हालांकि थोड़ा सी फर्क है, ज़्यादा फर्क नहीं है, बट जॉनसन के मुकाबले क्रिस बार्नेल ज़्यादा बेटर साबित हो सकते हैं। अक्षय परसौद की बात करें तो उन्होंने थोड़े से कम मैचेस खेले, बट इनका बैटिंग एवरेज भी काफ़ी अच्छा है। इसके बाद एंथनी ब्रैम्बल है, इनका बैटिंग एवरेज इतना अच्छा नहीं है और लॉन्ग टर्म Cricket की अगर हम बात करें तो उसमें भी इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है रिसेंटली भी, तो ब्रैम्बल उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। इसके बाद रोमारियो शेफर्ड है, रोमारियो शेफर्ड की बॉलिंग भी काफ़ी कमाल है और बैटिंग में भी मैं आपको बता दूं इनकी टीम से ये उन्नीस के अठारह के आसपास, उन्नीस के आसपास बैटिंग एवरेज इनका चलता है लिस्टेड Cricket में, यानी कि ओडीआई मैचेस में। तो केविन सिंक्लर और रफा रोमारियो शेफर्ड, ये दोनों ही प्लेयर आपको कुछ ना कुछ रन जरूर लगा के दे सकते हैं। आपने देखा पिछले मैच में भी रोमारियो शेफर्ड ने फिफ्टी प्लस स्कोर किया था, इनका बैटिंग एवरेज अठारह के आसपास, उन्नीस के आसपास बनता है, अठारह उन्नीस के बीच में। तो ये दो प्लेयर जो है रोमारियो शेफर्ड, केविन सिंक्लेयर, ये आपको विकेट्स तो निकाल के देंगे देंगे, साथ ही साथ आपको अठारह बीस रन करके भी दे सकते हैं, जो इनका एस्टिमेटेड एवरेज निकल के आता है उस बेसिस पे बता रहा हूँ। इसके बाद गुडकेश मोटी हैं और नियाल स्मिथ है, आप इनमें से किसी को भी पिक कर सकते हैं, मोटे ज़्यादा बेटर ऑप्शन हो सकते हैं। तो ये हो गई बात दोनों टीमों की, एक ओवरव्यू आपको दे दिया है और छोटा सा ओवरव्यू है, ज़्यादा इसमें डिस्कशन हमने किया नहीं। अब टीम बनाते हैं और देखते हैं आपके पास क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है। आखिरी अपडेट जो हमारा रहेगा मैं आपको बता दूं वो रहेगा आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल पे, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आप लिंक पे क्लिक कीजिए और पहुंच जाइए हमारे Telegram channel Dream eleven playing eleven official पे। यहाँ पर आपको टॉस के बाद सारी अपडेट्स वगैरह मिल जाएंगी। सो गाइस बात करते हैं Dream11 टीम की, क्या हमारी टीम रहने वाली है इस मैच में। सो, इस मैच में जो मेरी Dream11 की टीम रहेगी, वन सेकेंड, सो इसको ओपन कर लेते हैं। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरी Dream11 टीम है जो अभी मैंने बनाई है कुछ देर पहले, और जिसमें मैंने कैप्टन रखा है चंद्रपोल हेमराज को, वाइस कैप्टन हेतमायर को रखा है। आप इसका उल्टा भी कर सकते हैं जहाँ तक पॉसिबल है। अगर आ, इनकी टीम पहले बैटिंग करती है शिमरन हेतमायर की, तो मैं हेतमायर को कैप्टन भी रख सकता हूँ और ये अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। देखो इनके जैसा कोई प्लेयर है ही नहीं, मैं आपको बताऊँ दोनों ही टीमों में बट हेमराज के साथ यही फायदा रहेगा, अगर टीम सिर्फ पांच बॉलर्स के साथ जाती है, अगर ये पांचवें बॉलर रहते हैं तो फिर ये आपके लिए कैप्टनसी के भी काफ़ी अच्छे मटेरियल है। आप चाहे तो इसको रिवर्स भी कर सकते हैं, आपके ऊपर है। अब मैं अपनी टीम आपको दिखा दे रहा हूँ। सबसे पहले डिस्कस करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं। तो अगर आप बैटिंग एवरेज वगैरह देखेंगे तो आपको पता पड़ेगा डेवन थॉमस और ए जेंगू जो है वो बहुत आसपास हैं बैटिंग एवरेज में, बट डेवन थॉमस के पास एक्सपीरियंस भी ज़्यादा है और थोड़ा सा एवरेज इनका भी ज़्यादा है। तो डेवन थॉमस ओवरऑल काफ़ी अच्छे पिक रहेंगे। ब्रैम्बल उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे, इनका बैटिंग एवरेज काफ़ी कम है और रिसेंट फॉर्म भी इतना कोई खास है नहीं। तो अगर आपको पिक करना ही है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना है तो जेंगू को करिए और हेड टू हेड में तो डेवन थॉमस ही आपके लिए बेस्ट रहने वाले हैं। इसके बाद बैटिंग सेक्शन में चलते हैं, ShimronHetmyer one sided pick रहेंगे, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी आप इन्हीं को दीजिएगा। इसके बाद नीतीश कुमार काफी बढ़िया फॉर्म में दिख रहे हैं पिछले दो मैचेस से, इनको भी आपको टीम में पिक करना चाहिए। असुद फतादुनी की बात करें तो ये टीम के लिए ओपन करेंगे, ग्रैंड लीग में बहुत अच्छे पिक हो सकते हैं, छब्बीस सत्ताईस के आसपास इनका भी बैटिंग एवरेज बनता है, तो इनको जरूर ट्राई कीजिएगा, इतना स्कोर कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं कीरन पोवेल, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर माने जाते हैं, काफ़ी एक्सपीरियंसड है और क्रेडिट भी आप इनके देख सकते हैं। हालांकि बहुत से लोग यहाँ पर आर रॉस पॉवेल के साथ चले गए हैं क्योंकि दो मैचेस इनके अच्छे गए हैं और कीरन पॉवेल के अच्छे नहीं गए, बट अगर आप लॉन्ग टर्म में देखेंगे तो कीरन पॉवेल के पास ज़्यादा एक्सपीरियंस, इसलिए मैं उन्हीं के साथ जाऊंगा। आप चाहें तो आपके पास ऑप्शन है, आर पॉवेल को भी आप ले सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। इसके बाद मैं सॉरी यहाँ पर चंद्रपॉल हेमराज को टीम में पिक कर रहा हूँ। दो रीजन है, एक तो पूरे दस ओवर कर रहे हैं और एज अ फिफ्थ बॉलर खेले थे पिछले मैच में हमने देखा, तो हेमराज ने पूरे दस ओवर करा के कोई विकेट तो इनको नहीं मिली, बट अगर मिल जाती तो सीधे सीधे आपको काफ़ी पॉइंट दिला सकते थे और टीम के लिए ओपन भी कर रहे हैं यार, और इतने बुरे बैट्समैन भी नहीं है। तो एक बहुत अच्छे पिक आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के हेमराज बनेंगे, इनको आपको टीम में पिक करना चाहिए। इस बार ग्रैंड लीग में आप चाहें तो जॉनसन को ट्राई कर सकते हैं, जॉनसन को अगर ट्राई करना है तो फिर किसी बैट्समैन की जगह पे कीजिएगा, हेमराज की जगह पे मत कीजिएगा और ShimronHetmyer की जगह मत कीजिएगा। ये प्राइमरी प्लेयर्स होते हैं, इनको आपको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं, आप क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास। तो यहाँ पे आप देख रहे हो जॉनसन जो है, जॉनसन से बेटर ऑप्शन आपके पास यहाँ पे है सी बार्नेल। अगर आपको पिक करनी है तो बार्नेल के साथ जाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, हो सकता है कि बॉलिंग भी कर ले, हालांकि ज़्यादा बॉलिंग करते नहीं है। टी वार्डे की बात करें, पिछले दो मैचेस से लगातार दस दस ओवर कर रहे हैं, बट विकटें नहीं मिल रही। ग्रैंड लीग के लिए बहुत स्पेशल प्लेयर है और अगर बैटिंग आती है तो अच्छे खासे रन लगा सकते हैं। इनका मैं आपको बता दूं, अगर ओवरऑल करियर देखेंगे तो इनका पच्चीस तीस के आसपास का बैटिंग एवरेज बनता है, जो कि अभी हमें देखने को नहीं मिला है। तो वार्डे जो है वो बैटिंग भी काफ़ी अच्छी कर सकते हैं, अगर ओवरऑल कैरियर देखें तो पच्चीस तीस का इनका बैटिंग एवरेज बनता है। साथ ही साथ अगर हम बात करें इनकी बॉलिंग की, तो बॉलिंग में एवरेज है, बॉलिंग में इतना अच्छे परफॉर्मेंस नहीं है। आप कह सकते हैं पर पर मैच ये लगभग जीरो पॉइंट सिक्स या जीरो पॉइंट सेवन के आसपास विकेट निकालते हैं, यानी कि दो तीन मैच में एक आध विकेट निकल मिल पाती है इनको, तो उस हिसाब से आप इनको देखिएगा। ओवरऑल कैरियर जरूर देखिए हर प्लेयर का, तो आपको थोड़ा बेटर पता चलेगा। बार्नेल जॉनसन से बेटर है तो उनको ट्राई कर लीजिएगा। मोडे को आप ट्राई कर सकते हैं, जी मोडे बहुत अच्छे प्लेयर हैं, मैं आपको बता दूं एज अ बॉलर अगर आप इनको देखें तो बहुत ही कमाल प्लेयर हैं, आप इनको जरूर टीम में पिक कर सकते हैं। नौ क्रेट हैं आपके पास, बट मैंने यहाँ पे किसको पिक करा अभी मैं आपको बॉलिंग सेक्शन में दिखाऊंगा।
के कैटी भी आपके पास ऑप्शन में है, इनको आप टीम में पिक कर सकते हैं। मैंने पिक करा है क्योंकि पिछले मैच में शतक इन्होंने लगाया है और ऐसे प्लेयर को हेड टू हेड में कोई भी नहीं छोड़ता है, तो रिस्क हो जाएगा अगर मैं इनको छोड़ूंगा, तो इसलिए मैं इनको टीम में पिक कर रहा हूँ। हालांकि इनसे बेटर ऑप्शन वाडे हो सकते हैं, मैं बोलूँगा नहीं कंफर्म होंगे, बट हो सकते हैं क्योंकि पूरे दस ओवर कर रहे हैं और उसके अलावा बैटिंग में एवरेज वगैरह भी काफ़ी अच्छा है, बट पिछले मैच में पिछले दो मैचेस से लगातार नौ नौ रन ही बना रहे हैं, जो कि इनके एवरेज से काफ़ी कम है। बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में। बॉलिंग सेक्शन में हेडन वॉश को जरूर टीम में पिक कीजिएगा। दो प्लेयर्स को आप यहाँ से ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कीजिएगा, एक रमारियो शेफर्ड हो गए और इसके अलावा एक केविन सिंक्लेयर हो गए। इन दोनों क्यों ट्राई करना है, क्योंकि इनकी बैटिंग एवरेज अगर आप देखें किसी भी बॉलर से कंपेयर करें तो इनका बैटिंग एवरेज उन्नीस के आसपास निकलता है, अठारह उन्नीस जो मैंने अभी आपको बताया था, यानी कि पर इनिंग अठारह उन्नीस रन लगाते हैं। हो सकता है किसी मैच में आपको पचास लगाते दिख जाएं, किसी मैच में पाँच रन लगाते दिख जाएं, बट अगर जब आप एवरेज निकालेंगे तो वो उन्नीस अठारह के आसपास का निकलेगा। तो ऐसे बॉलर्स को बिल्कुल मत छोड़िए जो आपको कुछ ना कुछ रन करके भी दे सकते हैं और बॉलर भी काफी अच्छे हैं, केविन सिंक्लेयर और इसके अलावा रमारियो शेफर्ड, ये दोनों को नहीं छोड़ना, साथ साथ हेडन वॉश को भी नहीं छोड़ना। ये तीन तो आपके मस्ट पिक रहेंगे। इसके अलावा क्यू बोट्सवेन को भी नहीं छोड़ना, इनकी टीम से इनके काफी अच्छे रिकॉर्ड है और पिछले दो मैचेस से फॉर्म में भी है, तो इनको भी पिक करना है। यहाँ पर आप चाहें तो बैरेट्स की जगह पे आप पिक कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में आपके पास है जी मोटे, इनके इनको आप ट्राई कर सकते हैं। दोनों का परफॉर्मेंस एवरेज है और कैरियर भी अगर आप देखें तो एवरेज है, हालांकि एवरेज से ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस है अगर आप देखें लॉन्ग टर्म में, तो इनको जरूर ट्राई कीजिए। साढ़े आठ क्रेडिट इनके हैं और नौ क्रेडिट, क्रेडिट की कोई भी कमी नहीं है, आप किसी को भी पिक कर सकते हैं। ये एक ऐसी जगह है जहां पे आप चेंज कर सकते हैं, क्योंकि पिछले मैच में बैरिज को कोई विकेट नहीं मिली तो बहुत से लोग इनको ड्रॉप करेंगे। आपने देखा तैंतीस परसेंट लोगों ने मात्र इनको पिक कर रखा है, तो आप चाहें तो इनको हटा सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत से लोग जी मोटे के साथ गए हैं, तो आप इनको पिक कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर पिक करूँगा एस बैरिज को। बाकी मैं देखूंगा क्या कुछ कंडीशंस होती हैं उस टाइम पर, तो उस हिसाब से अपनी टीम में थोड़ा बहुत चेंज कर सकता हूँ। अशिम नाइट को आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करें तो बेटर रहेगा। एन स्मिथ को भी ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कीजिएगा। और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर इसी टीम में हम बात करें तो जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो हेतमायर और हेमराज की। इनकी टीम थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग भी है, हालांकि इनकी टीम से ज़्यादा प्लेयर मैंने पिक नहीं करे, बट इनकी टीम के सारे प्लेयर जो है वो बीस पच्चीस बीस पच्चीस रन के आसपास बनाते हैं, तो बिट्स एंड पीसेस में रन आते हैं तो काफ़ी रन हो जाते हैं, जो इनकी टीम में नहीं है, जो ये टीम आप यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है। यहाँ पर मैंने रमारियो शेफर्ड और सिंक्लर को भी टीम में पिक करा है, विकेट्स भी निकालते हैं और बैटिंग में भी काफ़ी अच्छा स्कोर कर देते हैं, तो इनको आप ग्रैंड लीग में स्पेशल ट्राई कीजिएगा। इसके बाद मैंने यहाँ पे बोट्समैन को पिक करा है, वॉच को लिया है, बैरेज को लिया है। बैरेज की जगह पे आपके पास ऑप्शन में मोटे रहेंगे, आप उनको टीम में पिक कर सकते हैं। के कार्टी को टीम में पिक करना पड़ा, नीतीश कुमार को भी मैंने पिक करा है। नीतीश कुमार का फॉर्म काफी अच्छा है पिछले दो मैचेस से और कार्टी ने पिछले मैच में हंड्रेड लगाया, तो इनको भी हम नहीं छोड़ सकते, तो ये बहुत अच्छे पिक हो सकते हैं। ग्रैंड लीग में किसको ट्राई करना है जिसको कोई नहीं करेगा, कीरन पोवेल, इनको जरूर ट्राई कीजिएगा ग्रैंड लीग में, क्योंकि एक तो टीम के लिए ओपन करते हैं, ओवरऑल रिकॉर्ड काफी अच्छे हैं। बैटिंग बैटिंग वगैरह में तो एवरेज परफॉर्मेंस ही है, यानी कि बैटिंग एवरेज देखेंगे तो वो अट्ठाईस उनतीस के आसपास निकलेगा, बट जो प्लेयर पहले बैटिंग करने आता है उसके पास फिर भी एक मौका होता है बड़ा स्कोर करने का, जैसे कि शिमरन हैतमर वगैरह के पास है, हेमराज वगैरह के पास है, तो जरूर ट्राई कीजिए। किरण पॉवेल एक बहुत अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं और ट्राई करने के लिए फिर आपके पास शेफर्ड और सिंक्लर भी है, बट मोस्ट कॉमन ऑप्शंस की बात करेंगे तो हेतमायर और हेमराज काफ़ी अच्छे ऑप्शंस हो सकते हैं। डिपेंडिंग अपॉन बैटिंग अगर आप देखते हैं हेतमायर की टीम पहले बैट करती है तो फिर हेतमायर को आप सीधा कैप्टन भी पुट कर सकते हैं। सो गाइस जब वीडियो यहाँ पर करते हैं खत्म। आपने वीडियो तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। अगर आपने अपने यूट्यूब चैनल Fantasy Xpress को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए और लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा Telegram Channel का, उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। Okay guys, bye, best.